हिमाचल में आज शपथ ग्रहण का दिन है। आज राज्य की जनता को नया CM मिल गया है। लंबी चर्चा और मंथन के बाद Congress आलाकमान ने Sukhwinder Singh Sukhu के नाम पर मोहर लगाई। हालाँकि दावा किया जा रहा था कि प्रदेश अध्यक्ष प्रतिभा सिंह को राज्य की कमान सौंपी जाएगी। ऐसे में आलाकमान के फैसले ने सभी को हैरान कर दिया, साथ ही एक बड़ा सवाल भी खड़ा कर दिया कि आखिर Sukhu को क्यों चुना गया हिमाचल का CM, इसके पीछे क्या है Congress का प्लान। हिमाचल विधानसभा चुनाव में अड़सठ में से 40 सीटों पर जीत हासिल कर Congress ने सरकार बना ली, जिसके बाद चर्चा तेज हो गई थी कि राज्य में CM कौन होगा, जिस पर काफी मंथन हुआ और आखिर में Sukhwinder Singh Sukhu के नाम पर मोहर लगी, जिसके बाद अटकलों का बाजार गर्म हो गया और Congress के अंदर विवाद की खबरों ने जोर पकड़ लिया, जिस पर आज Sukhu ने विराम लगा दिया। शपथ ग्रहण से पहले Sukhu प्रदेश अध्यक्ष प्रतिभा सिंह से मिलने पहुंचे। इस मुलाकात के बाद उन्होंने कहा कि कोई विवाद नहीं है, हम सब एकजुट हैं। यानी Sukhu ने काफी अच्छी तरह मामले को संभाल लिया, लेकिन Sukhu के नाम पर क्यों मोहर लगी, ये चर्चा का विषय बना हुआ है। आखिर Sukhu को CM बनाने के पीछे Congress का क्या प्लान है? आपको बता दें कि ये दाव Congress के लिए मास्टर स्ट्रोक साबित हो सकता है, क्योंकि Sukhu एक मामूली परिवार से आते हैं। उनके पिता बस ड्राइवर थे। अपने शुरुआती दिनों में Sukhu शिमला में मिल्क कॉर्नर चलाते थे। उनके जैसे किसी व्यक्ति को चुनना दर्शाता है कि पार्टी अपने जमीनी स्तर के कार्यकर्ताओं को इनाम दे रही है। इसके साथ ही पार्टी ने वंशवाद के सभी आरोपों को भी झुटला दिया, जिससे आम कार्यकर्ताओं में भी जोश दिख रहा है। इससे Congress पार्टी को जमीनी स्तर पर काफी लाभ होगा। इसके अलावा हिमाचल में अक्सर ठाकुर राजपूतों को ही राज्य की कमान सौंपी गई है, क्योंकि राज्य में ये समुदाय बहुतायत में है और Sukhu भी इसी समुदाय से आते हैं। ऐसे में Sukhu को शीर्ष पद देने से जाति का गणित ज्यादा नहीं हिलेगा। मुकेश अग्निहोत्री को उप मुख्यमंत्री बनाकर भी Congress पार्टी ने संतुलन बनाने की कोशिश की है, क्योंकि प्रदेश में ब्राह्मण भी राजनीतिक रूप से भी प्रभावशाली हैं। यानी Congress ने Sukhu पर दाव लगाकर एक तीर से कई निशाने लगाए हैं। ऐसे में इसे पार्टी का मास्टर स्ट्रोक माना जा रहा है। अब देखना होगा कि पार्टी का ये दाव कितना कामयाब होता है और Sukhu पार्टी और जनता की उम्मीदों पर कितना खरा उतर पाते हैं। dblive की रिपोर्ट।